नमस्कार, आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने Mutual Funds को बड़ी राहत देते हुए पचास हजार करोड़ की स्पेशल लिक्विडिटी की सुविधा दी है। इस स्कीम के तहत आरबीआई पचास हजार करोड़ रुपए का लोन उपलब्ध कराएगा ताकि Mutual Funds में लिक्विडिटी यानी तरलता का संकट ना खड़ा हो। कोरोना वायरस महामारी से लगभग हर देश की इकोनॉमी प्रभावित हुई है और अब Mutual Funds में भी इसका प्रभाव दिखने लगा है। हाल ही में जाने माने Mutual Fund house Franklin Templeton India ने भारत में अपने छह Debt funds बंद कर दिए। अब अगर आप ये सोचने लग गए कि Debt fund क्या होता है तो आपको बता दें, Debt fund ऐसी Mutual Fund scheme है जिसमें फिक्स्ड इनकम सिक्योरिटीज जैसे corporate and government bonds, corporate debt securities and money market instruments में इन्वेस्ट किया जाता है। Debt fund में आपका पैसा share market में नहीं लगाया जाता है। Debt fund के अलावा कुछ और फंड्स भी होते हैं जैसे Equity Fund और Hybrid Fund. Equity Fund में Stocks में इन्वेस्ट किया जाता है जबकि Hybrid Fund में Bonds और Stocks दोनों में इन्वेस्ट किया जाता है। इन Debt funds के बंद होने के साथ ही इन फंड्स में इन्वेस्टर्स के करीब छब्बीस हजार करोड़ रुपए अटक गए हैं। फ्रैंकलिन टेम्पलटन के इस फैसले के बाद से Mutual Funds के Debt fund कैटेगरी में इन्वेस्ट करने वाले इन्वेस्टर्स डरे हुए हैं क्योंकि उन्हें अपने फंड पर भी असर पड़ने का डर है। हालांकि फ्रैंकलिन टेम्पलटन का कहना है कि योजनाओं को बंद करने का मतलब इन्वेस्टर्स का पैसा डूबना नहीं है और वो इन्वेस्टर्स को जल्द से जल्द पैसा लौटाने के लिए हर जरूरी कदम उठा रहे हैं। इसके साथ ही डर को कम करने के लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने Mutual Funds को बड़ी राहत देते हुए पचास हजार करोड़ की स्पेशल लिक्विडिटी की सुविधा दी है, क्योंकि फ्रैंकलिन टेम्पलटन ने ये छह फंड्स बेहद कम लिक्विडिटी का हवाला देते हुए ही बंद किए हैं। अपने इस फैसले के बारे में कंपनी का कहना है कि कोरोना संकट की वजह से लोगों ने तेजी से अपना पैसा निकाला है, जिससे कंपनी के पास कैश की कमी हुई है और हाँ, ऐसी ही स्थिति को लिक्विडिटी क्राइसिस कहा जाता है। तो आइए अब आपका ज्यादा टाइम ना लेते हुए इस वीडियो में जानते हैं क्या फ्रैंकलिन संकट से दूसरे फंड्स पर भी असर होगा, लेकिन इसके पहले फ्रैंकलिन टेम्पलटन के बारे में थोड़ा और जान लेते हैं। सबसे पहले तो आपको बता दें कि Franklin Templeton India की कंपनी नहीं है, ये ग्लोबल इन्वेस्टमेंट फंड है जिसकी शुरुआत न्यूयॉर्क शहर में 1947 में हुई थी, लेकिन आज इसका हेडक्वार्टर सैन मैथियो कैलिफोर्निया में है। अब जानते हैं कैसे सामने आया ये संकट। कॉर्पोरेट्स और हाई नेट वर्थ इन्वेस्टर्स का Debt fund में इन्वेस्टमेंट ज्यादा होता है, लेकिन कोविड नाइन्टीन के चलते लॉकडाउन की वजह से ज्यादातर कॉर्पोरेट्स को लिक्विडिटी संकट का सामना करना पड़ रहा है। इसीलिए कैश के लिए वो तेजी से डेट Mutual Fund से कैश निकाल रहे हैं।
इसके अलावा माना यह भी जा रहा है कि फ्रैंकलिन टेम्पल्टन द्वारा कुछ लो ग्रेड Bonds में निवेश किया गया, जिस वजह से उन्हें आज इस फंड्स को बंद करना पड़ रहा है। आपको बता दें कि 22 अप्रैल 2020 तक सभी छह फंड्स का टोटल साइज 25,856 करोड़ रुपए है। फ्रैंकलिन ने जिन छह स्कीम्स को बंद किया है उनमें Franklin India Templeton low duration fund, Franklin India Templeton short bond fund, Franklin India Templeton short term income plan, Franklin India Templeton credit risk fund, Franklin India Templeton dynamic acquired fund और Franklin India Templeton income opportunity fund शामिल हैं। कंपनी का कहना है कि कोरोना संकट की वजह से लोगों ने तेजी से अपना पैसा निकाला है, जिससे कंपनी के पास कैश की कमी हुई है। रिडेम्पशन का दबाव बढ़ने से अब इन सभी फंड्स की सिक्योरिटीज बेची जाएंगी। क्या दूसरे फंड्स पर भी पड़ेगा असर? अगर आरबीआई की माने तो इस लेवल पर दिक्कत high risk debt fund segment तक ही सीमित है। लार्जर इंडस्ट्री में अभी लिक्विडिटी की कोई दिक्कत नहीं है। हालांकि कुछ सेगमेंट्स में लिक्विडिटी की समस्या को देखते हुए ही आरबीआई ने पचास हजार करोड़ की स्पेशल लिक्विडिटी फैसिलिटी दी है। भारतीय रिजर्व बैंक ने इस बात पर भी जोर दिया है कि कोविड 19 के चलते जो भी दिक्कत आएगी उसे दूर करने की हर संभव कोशिश की जाएगी। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को बनाए रखने के लिए जो भी जरूरी कदम होंगे वो लिए जाएंगे। क्या है आरबीआई की स्पेशल लिक्विडिटी फैसिलिटी? आरबीआई ने Mutual Funds को पचास हजार करोड़ की स्पेशल लिक्विडिटी फैसिलिटी दी है। ये स्पेशल स्कीम Mutual Funds के लिए 27 अप्रैल 2020 से शुरू होगी, जो 11 मई 2020 तक या पूरी रकम का इस्तेमाल होने तक दोनों में से जो पहले होगा तब तक लागू रहेगी। बाजार की कंडीशन के अनुसार रिजर्व बैंक स्कीम की टाइमलाइन और अमाउंट का रिव्यू भी करेगा, जिससे जरूरत पड़ने पर इसे बढ़ाया भी जा सके। जाते जाते आपको बता दें कि फ्रैंकलिन टेम्पल्टन का नाम बेंजामिन फ्रैंकलिन के नाम पर रखा गया था। बेंजामिन फ्रैंकलिन का नाम तो आपने सुना ही होगा। अगर नहीं सुना तो आपको बता दें कि वो अमेरिका के फाउंडिंग फादर्स में से एक थे। फाउंडिंग फादर्स अमेरिकी नेताओं का एक ग्रुप था जिसने 13 कॉलोनीज को एकजुट किया और ग्रेट ब्रिटेन से स्वतंत्रता दिलाने के लिए वॉर को लीड किया। यहाँ पर हमारा आज का वीडियो समाप्त होता है। लॉकडाउन के दौरान घर बैठे सीखें stock market में स्मार्टली इन्वेस्ट करना फिनोवेशंस के बेहतरीन कोर्सेज के साथ। कोर्सेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में अवेलेबल है। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो जरूर वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। साथ ही इन्वेस्टमेंट, फाइनेंस और stock market को सीखने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.finnovations.com जरूर विजिट कीजिए। अपनी किसी भी क्वेरी के लिए 8287936451 और 8287936452 नंबर पर कॉल और व्हाट्सएप कर सकते हैं। वीडियो को देखने और हमसे लगातार जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।